आप सबका मरदे साभार लेखते करता हूँ कि आप इतनी बड़ी तादाद में यहां आए मुझे आपके दर्शुन करने का सोभागी मिला और आप बहुत लंबे समय से इंतजार कर रहे थे लेकिन मेरी मिटिंगे चल रही थी और उसके कारण मुझे भी लगा आप तो मेरे घर के हैं थोड़ी तकलीफ होगी तो चल जाएगा आप सब यहां पर अपने आचार से विचार से वहवार से भारत के एक उत्तम छबी है वो यहां के जन जीवन में प्रस्थाफित करने में आपकी बहुत बड़ी भूमिका है और उसने आपको बहुत बखुबी आपने निभाया है भारत का गवरो बढ़ाने में भारत के प्रती दुनिया का सकारत में खयाल तयार करने में विश्व में पहुचे हुए जो भारतिये हैं उन्होंने एक बहुत बड़ी भूमिका आदा की है कहीं पर भी दुनिया के किसी भी देश में जाईए भारतियों के प्रती शिकायत होगी ऐसी कोई घतना अभी तक मेरे ध्यान में नहीं आई गत पांच बर्स में दुनिया के कई देशों में गया दुनिया के कई देशों के महानुभावों से मिला और हर किसी ने उस देश में भारतिये कम्यूनिटी का जो कंट्रिबूशन है जो ब्यावार है समस्कार है उसका गवरव पून रूप से उल्लेक किया है यह हमारे लिए बहुत बड़े गर्व का विशय है और भारत की जो आज दुनिया में छबी बन रही है आप भी अनुभाव करते होंगे कि भारत के प्रती ही लोगों का देखने का नजरिया बड़ला है वहां की सरकारों का नजरिया बड़ला है तो एक सुभग संयोग हुआ है कि वर्तमायन सरकार और विश्व में फैला हुआ भारतिय समुदाए इन दोनों के बीच में एक ऐसा वेवलेन तयार हुआ है एक ऐसी वैचारिक धरातल तयार हुई है एक सपनों का इस प्रकार से संकलन हुआ है कि देश का प्रधान मंत्रि जो सोचता होगा दूर सुदूर आफरिका के गाउन में बैठा हुआ कोई भारतिय भी छोटी दुकान देके बैठा होगा वो भी वैसा ही सोचता है वैसा ही बोलता है शिलंकायों के एक इसी कौने में होगा, वो भी वैसा ही बोलता है वैसा ही करता है और यही हमारी सबसे बड़ी ताकत है और उस ताकत को देने के लिए आपकी भूमी काकर मैं गर्व से स्विकार करता हूँ आफ़ार भी व्यक्त करता हूँ हिंदुस्तान मैं पिछली दिनों ज़र आप ज़्यादा खबरे देखते होंगे टीवी देखते होंगे, डिबेट देखते होंगे तू तू मैमे की कहानिया सुनते होंगे कभी आपको अच्छा लगता होगा, कभी आपको गुसा आता होगा लेकिन वो दोर्थमाप तो हो चुका है और देश की जनता ने एक बहुत ही क्लियर कट मेंडिट दिया है ये अपने आप में भारत के मतदाता कि सुजबूच कितनी परिपक्व है उसकी समझदारी कितनी परिपक्व है ये दुनिया के लिए अध्यान का विशय है लोग भले कहें कि भारत में सिख्षा का प्रमाणिय है डिकना है, पलाना है लेकिन लोग कंत्र के प्रति उसकी समझ देश के प्रति उसकी जिम्यवारी का उसका एसास इस चुनाव में हम भली भारती देख सकते हैं और इसलिए भारत के लोग तंत्र का जितना जयगान हम कर सकते हैं दुनिया के लोगों का अश्र होता है कि इतना बड़ा चुनाव 900 मिलियन मत दाता और अगर चाइना को छोड़ दे तो दुनिया के किसी भी देश की पॉपिलेशन से ज़्यादा लोगों ने इस पर वोट डाला है और ये इतना बड़ा नेड़े होता है तो अपने आप में बहुत बड़ी बात है आजादी के बात सबसे ज़्यादा मत दान इस चुनाव में हुआ है आजादी के बात नोग सबाव है ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है और वो भी मई मैने में 40-45 डिगरी टेंपरेचर गर से बाहर नेगलो तो चम्डी जल जाए उसके बाद भी मर्दान हुआ आजादी के बाद अब तक महिलाओं का सबसे ज़्यादा मर्दान इजबार हुआ है आजादी के बाद पहली बार इतनी बड़ी तादाद में महिला MP चुन करके आए है यानि एक प्रकार चे भारत ने दुनिया के लिए एक ससक्त संदेश दिया है कि भारत का लोगकंत्र कितना परिपक्प है भारत का लोगकंत्र कितना सामर्दवान है और लोगकंत्री मुल्यों के लिए भारत कितना समर्पित है भारत में लोकतंत्र ये व्यवस्ता नहीं है भारत में लोकतंत्र ये संस्कार है और दुनिया यही समय नहीं पाती है दुनिया आज भी व्यवस्ता से लोकतंत्र से जुड़ी हुई है भारत संस्कारों से लोकतंत्र से जुड़ा हुआ है सद्यों से हमारे पुर्वजों ने जो परंपरा बनाई है उसमें लोककंत्र का एसंस है और बुशी के कारून आज हमारा लोककंत्र सामर्थवान बनकर के नित्य नहीं ताकत पाते हुए आगे बढ़ रहा है और मैंने तो चुनाख जीतने के बाद भी कहा है कि भले मतदान के समय अधिकमत, कम वोट, जानदा वोट वाला जीतता है वगिर होता है लेकिन वो सब काउंटिंग तक ही होता है काउंटिंग होने के बाद कश्मीर से कन्या कुमारी, अटक से कटक, हिंदुस्तान एक होता है 130 करोर देशवाश्यों का कन्या, यही सरकार का लक्ष होता है, यही सरकार की जिम्यवारी होती है और मैंने उसको दोराया है, आज फिर से दोरा रहा हूं, हमें इस देश को आगे ले जाना है पांच साल में और गती बढ़ानी है, और नएक शेत्र बढ़ाने है हर हिंदुस्तानी का सपना पूरा करने के लिए प्रयास कर रहा है उसमें कोई कमी न रहे, और आप जैसे लोगों का आशिरवाद बना रहे भारत की विकास यात्रा में आप भी भागिदार बने, आपको भी मेरा निवंत्रा है आपने इतनी बड़ी मात्रा में आकर के हमें आशिरवाद दिये मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ, धन्यवाद झाल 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 झाल